नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी इस YouTube चैनल tips ki Pukar में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों, यहाँ पर जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि व्हाट्सएप में दोस्तों एक अपडेट आ चुका है। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं ना कि व्हाट्सएप में जो अपडेट है यहाँ पर कि आप लोग को अब अपडेट में आ गया है कि जो आपका यहाँ पर व्हाट्सएप में चैनल बना सकते हैं, ठीक है, जो आपका व्हाट्सअप होता है उसमें आसानी से आप लोग चैनल बना सकते हैं। तो क्या दोस्तों आप लोग चाहते हैं कि हम इस जो है यहाँ पर व्हाट्सअप में जो अपडेट आया चैनल क्या इसे मैं डिलीट कर दूं? तो इस वीडियो को दोस्तों यहाँ पर देखने के बाद ना हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट दोस्तों आप लोग जो है अपने व्हाट्सअप में जो यहाँ पर चैनल का ऑप्शन आया है ना, इसे आप लोग आसानी से डिलीट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। बस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, कहीं से भी दोस्तों वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। आप लोग को यहाँ पर हम बताने जा रहे हैं कैसे व्हाट्सएप में जो यहाँ पर चैनल जो आया है वो आसानी से आप लोग डिलीट कर सकते हैं। बने रहिएगा वीडियो में पूरे लास्ट तक। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आएगी तो सपोर्ट कीजिएगा वीडियो को लाइक, और अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि दोस्तों आगे आने वाले अपडेट आप लोग को मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं कैसे आपको डिलीट करना है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बता रहा हूँ क्या करना है। यहाँ पर आपको व्हाट्सअप को ओपन कर लेना है और व्हाट्सअप को दोस्तों जैसे ओपन करेंगे कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों आने के बाद आपको क्या करना है, आइए मैं आपको अच्छे से और बिल्कुल आप लोग को आसानी से बता दें। यहाँ पर आने के बाद ऊपर में आपको कॉर्नर में राइट साइड में आप लोग को थ्री डॉट देखने को मिल रहा होगा, आप लोग देख ही सकते हैं। आपको सिंपल दोस्तों करना क्या है ना, सिंपल है, आपको थ्री डॉट के ऑप्शन पे ही आपको टैप कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको डिलीट करना है। यहाँ पर जो है क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे ना, नीचे में दोस्तों सबसे नीचे में आपको मिलेगा सेटिंग्स का ऑप्शन, आप लोग देख सकते हैं। आपको सिंपल है सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स के ऑप्शन पे दोस्तों जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आ जाते हैं दोस्तों। अब यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहे हैं, तो आपको दोस्तों करना है क्या, देखिए यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन मिलेगा चैट का, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर बिल्कुल आपको चैट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चैट वाले पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन आपको यहाँ पर शो करेगा चैट बैकअप, बैकअप का, आप लोग देख सकते हैं। बिल्कुल आपको चैट बैकअप के ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों। यहाँ पर चैट बैकअप कर सकते हैं और यहाँ पर आसानी से आप लोग जो है अपने जो चैनल का ऑप्शन है उसे डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको चैट बैकअप के जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा, आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से होने लगेगा। तो आसानी से आप लोग का चैट बैकअप जो है यहाँ पर अभी होना स्टार्ट हो जाएगा। बस दोस्तों यहाँ पर आप लोग को चैट बैकअप कर लेना है। चैट बैकअप करने के बाद यहाँ पर गूगल अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिला, आपको इस पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर जो भी आप लोग का अकाउंट रहेगा ना उसे आप लोग को चूज़ कर लेना है, जो आप लोग का अकाउंट इसमें लॉगिन है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग को इतना कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैक आना है और बैक आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, बैक आने के बाद आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करके रुके रहना है और लॉन्ग प्रेस करके रुकने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल है दोस्तों, बस आपको यहाँ पर आ, जो पाई का ऑप्शन आपको देखने को मिला है ग्रीन ग्रीन कलर का, तो बीच वाले पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही दोस्तों आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आ जाते हैं। अब यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डेटा का, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों आपको बिल्कुल आपको करना क्या है ना, क्लियर डेटा के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लियर डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आते हैं क्लियर ऑल डेटा और क्लियर केच का ऑप्शन आपको शो कर रहा है। आपको सिंपल है दोस्तों, करना क्या है, यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से दोस्तों आपको ओके कर देना है। बस दोस्तों यही आपको करना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करके ना आपको यहाँ से आसानी से इसे रिमूव कर देना है, यानी दोस्तों यहाँ पर आसानी से आपको डिलीट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग देखिएगा दोस्तों हमारे जैसा कि आप लोग को यहाँ पर दोस्तों साइड में हम आप लोग को दिखा भी रहे हैं, हमारे में भी दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शन आया था चैनल का, बट दोस्तों मैंने क्या किया, इस चैनल के ऑप्शन को ही जो है रिमूव कर दिया और वही मैं आप लोग को सेटिंग्स बताया हूँ जो दोस्तों यहाँ पर हमारे में वर्क कर गया है। बट अगर दोस्तों आप लोगों में यहाँ पर वर्क कर जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसके लिए दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता दिए हैं। तो दोस्तों मेरे में भी था बट मैंने अपने डिलीट कर दिया है, तो आप लोग भी कर सकते हैं। अगर नहीं होता दोस्तों आप लोग comment में बताइएगा, मैं अगला कोई जो है ट्रिक लगाकर आप लोग को बिल्कुल यहाँ पर बताऊँगा। अगर आप लोगों में सपोर्ट नहीं करता है ये ट्रिक तो मैं आपको अगले बारे में बता दूंगा। बट दोस्तों हाँ, अगर ये कर लेता तो बहुत ही अच्छी बात है, आसानी से आप लोग डिलीट कर सकते हैं जैसा मैंने किया है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, नए होंगे सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।